कि बिजिनेस में सफल होने के लिए फोकस और कंसिस्टेंसी ज़रूरी है तो इसके बारे में आज बातचीत करते हैं चोड़ा आई आई आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक्रेकर मैं मनुविकार सेक्स रोग सम्मुहन तथा व्यस्टन मुक्टितग्यों श educator होता का है कि लोग फॉब्यान से चालू करते हैं स्पेशलिंग जन्य गेरेशन और उनके पास'veнation में रुपने रुपने का समेहने लोग उनको इंस्टन्ट सक्सेश चाहिए और इंस्टन्ट सकसेश नहीं में तो तो टीड़न्ट पैक्क करते है और नया बिजनेस चालू कर देते हैं इसमें कोई पड़ा नहीं है यह आप जो बिजनेस कर रहे है उसमें आपको सफलता नहीं है मगर वही बिजनेस करते हुए बाकि लोगों को सफलता है इसका मतलब मेरा बिजनेस करने में कुछ तबी गड़़ हो रही है मैं फोकस नहीं मेरा तरीका ठीक नहीं है, मुझे देखना पढ़ेंगा कि मेरे बिजनेस में क्या ऐसा मिसिग है, मेरे में ऐसा क्या मिसिग है, कि जो एदि मैं करता हूँ तो यह बिजनेस चलेगा। कि ऐसे स्टेडिस में पाया गया है कि दस में से आठ बिजिनेसे पास साल के अंत में बंद हो जाते हैं दस में से आठ बचे दो मतलब 20 परसेंट अब उसमें से 80 परसेंट बिजिनेसे जो है वह एडे इसका मतलब ऐसा है कि सौ में से चारी बिजिनेस अड़ेंड आपको दिखते हैं कि वह चल रहे है और सौ में से 96 बिजिनेस बंद हो चुके कि लोगों को तरीका ने बिजिनेस में काम यह करने का और लोग बिजिनेस बदल डालते हैं मैं बोलता हूं कि आपको बिजिनेस बदलने का नहीं है चालू करने के बाद में बिजिनेस बंद नहीं करने का है बिजिनेस करने का तरीका बदलना पड़ेगा बिजिनेस बदलन सबते हैं अबढिए बढ़ कि अब Finnish कोहरेका आपने में देखना कि मेरे मिछ या कि मेरा बीजनेस नहीं चल रहे हैं मैं दश जगह फत्र मार रहा हूं 10 जगह काम कर रहा हूं मेरा फोकस नहीं अटिंशन नहीं है कॉनसेंटरेचिम नहीं तो फोकस एंड फोकस बहुत जरूरी है और वैसे consistency जरूरी है साथत्य जब साथ consistency रहेंगे consistent यह वही वही काम करेंगे और नए नए तरीके से काम करेंगे समझें यह सफल नहीं होता है तो चलो टीके रहो है और टीके रहे के वहां काम करेंगे तो काम होंगा और सफलता मिलेगी मेरे लेक्षे में बोलता हूँ कि यहां टीके रहना कोई है तो टीके रहना कोई ख़ड़ा नहीं होता तो टीके रहना कोने मैं पूछता हूँ टीके रहना तो मैं बोलता हूँ टीके रहना तो रहना न तब तक थक जाते हो और आप आप सकसेस होने वाले तभी आप पिछह जाते हो तक आप से निकल जाता है तो आपको टीकर रखना जुरूगी है बहुत बार ऐसा होता है कि हम बस की रहा देखते हुए बस टॉप के खड़े रहे थे बस आप बस बस आप ये न टो आप चरा यह जो चलो तो धो खरके देखियोगे और पर प्राबलेम उता है जुरूगत गए कि लोगोंगे पास में एक बिजनेक चालू करते है ब própriaन के पास में विदेथ सतरा हमें देखते हैं नहीं चला नहीं चला सब्सक्राइब तो प्लान या प्लान ए में फिल होने वाले हो जाता है कि शिवाई जी महाराच जब किला सरकर्ण के जाते थे किले के उपर अपनी पुरी फौज उपर लेजाने के बाद में उपर जाने के जो ऊपर जाने की जो रसी है वो तोड़ डालते थे ताकि अभी हमारी फौज जो है वह भी मरेंगी हमारी अभी वापस आने का रास्ता बंद है तो जब वापस आने का रास्ता आपके लिए खुला है तो फिर आप प्लान ए में सक्सेस्फुल होंगे इने चांसे बहुत काम है तो पीछे आने के वापस आने के दरवाजे पूरे बंद रख करके आप इती काम करते हैं consistently काम करते हैं focus करके काम करते हैं तो definitely आप कुछ भी जंदा लो कुछ भी business करो successful हो जाएगा और जब business आप चालू करते तो business में knowledge बहुत जरूरी है वो business का skills लाना बहुत जरूरी है और बहुत बड़ा जो काम है उसमें वह लोगों को चलाने का people skills लोगों को कैसे चलाओंगे टीम को कैसे चलाओंगे टीम से कैसे काम करवाओंगे वो एक skill तो यह रहेगा तो business नहीं चलने का कारण ही नहीं है यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो जरूर सभी जो entrepreneurs है जो क्लियर करो ताकि यह लोगों को क्लियर हो जाएंगा कि हमारा घंदा चलान है तो कैसे चलाओंगे और बंध ही करने का है उसके लिए क्या क्या पिट फॉल्स है थैंक्यू वेरी मच फर शेरिंग सब्सक्राइबिग और लाइक थैंक्यू हुआ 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 झाल झाल झाल